दोस्तों, जंगल में न जाने कितनी तरह की घटनाएं घटती रहती है, जिसमें से कुछ हम जान पाते हैं और बहुत कुछ अनजाना रह जाता है। लेकिन इसके लिए आपको हैरान होने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, क्योंकि हम आपको जंगल की दुनिया की अजीबोगरीब घटनाओं से रूबरू करवाएंगे। बस आप बने रहिए हमारे साथ। दोस्तों, आपने दुनिया में इंसानों द्वारा तो बच्चों को अडॉप्ट करते हुए सुना ही होगा, पर क्या आपने कभी जानवरों को ऐसा करते हुए देखा या सुना है? आपके कानों को विश्वास नहीं हो रहा होगा, है ना? लेकिन यकीन मानिए ऐसा भी होता है। चलिए हम आपको कुछ वीडियोस के माध्यम से ये समझाने की कोशिश करते हैं। आगे जो वीडियोस हम आपको दिखाएंगे उसे देखकर तो आप भी सोच में पड़ जाएंगे। Is it possible? Yes, it is possible. So let's watch the video. Dog and lamb. दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपको जानवरों के बारे में कुछ ऐसी बातें बताएंगे जिसे देखकर आप भी कहेंगे भाई वाह। आप सोच रहे होंगे ऐसा क्या दिखाने वाले हैं, तो सोचना बंद कीजिए और जल्दी से हमारे इस वीडियो को देखिए। इस वीडियो में आप जो देख पा रहे हैं, क्या आपको उस पर विश्वास हो रहा है? जी हाँ दोस्तों, पहली बार में तो मुझे भी लगा कि भाई ये क्या नजारा है, लेकिन हम आपको बता दें कि ये डॉगी लैम्ब को दूध पिला रहा है। दरअसल किसी हादसे में लैम्ब अपने परिवार को खो चुका है। अब ये डॉगी ही उसका परिवार है और दोस्त भी, यानी कि डॉगी ने इस लैम्ब की देखरेख का भार उठाया है। देखिए कैसे डॉगी ने दूध की बोतल को अपने दांतों से दबा रखा है और इस लैम्ब को तो देखिए कैसे मजे से दूध पी रहा है। दोस्तों, लैम्ब के लिए डॉगी के प्यार को देखकर सभी ने इसकी खूब तारीफ की। तो इस प्यारे से डॉगी के लिए एक लाइक तो बनता है ना। आप तब तक लाइक कीजिए और हम आपको ये दूसरा वीडियो दिखाते हैं। Chimpanzee adopted two tiger cubs. दोस्तों, इस वीडियो में आप एक चिंपैंजी को देख रहे हैं। ये टाइगर के दो छोटे बच्चों के साथ मस्ती कर रहा है। लेकिन ऐसा नजारा आखिर कैसे पॉसिबल हुआ? आखिर टाइगर ने अपने बच्चों को चिंपैंजी के साथ क्यों छोड़ा है? इसके बारे में हम बाद में बातें करेंगे, पहले आप इस चिंपैंजी के बारे में जान लीजिए। दोस्तों, दरअसल चिंपैंजी मानव, गोरिल्ला और ओरांगुटान के प्रजाति का ही प्राणी है, जो कि लाखों सालों पहले मानव विकास की प्रक्रिया से अलग हो गए थे। हालांकि उनका दिमाग काफी तेज होता है और वे काफी जल्दी सीख सकते हैं। मनुष्य के साथ चिंपैंजी के कई गुण भी मिलते हैं। चिंपैंजी शाकाहारी होता है। सामान्य तौर पर इसकी हाइट 5 से 6 फीट होती है। इस वीडियो में आप चिंपैंजी को टाइगर के बच्चों के साथ खेलते हुए देख रहे हैं। दरअसल चिंपैंजी ने इन बच्चों को गोद लिया है। अब आप पूछेंगे ये भला कैसे, तो हम आपको बता दें कि जंगल में एक हादसे में इनके माता पिता की मौत हो गई, जिसके बाद से ही ये बच्चे चिंपैंजी के साथ रह रहे हैं। और तस्वीरों में आप देख पा रहे होंगे कि बच्चे भी चिंपैंजी के साथ कितना खुश है। हो भी क्यों ना, आखिर चिंपैंजी ने इन्हें इतना प्यार जो दिया है। Dog adopts a possum. दोस्तों, हम आपको एक और अमेजिंग वीडियो दिखाते हैं। अब इस डॉग को देखिए। अरे ये क्या, इसके पीठ पर आखिर ये क्या है? चौंक गए ना? अरे भाई, ये कोई साधारण चूहा नहीं है, ये है ऑस्ट्रेलिया में पाए जाने वाले ओपोसम। जी हाँ, ये देखने में तो आपको रैट जैसा लग रहा है, लेकिन वास्तव में ये रैट नहीं है। ऑस्ट्रेलिया के अलावा ये चाइना और न्यूजीलैंड में भी पाए जाते हैं। ये कीड़े मकोड़े खाते हैं, कुछ तो शहद भी खाते हैं और ज्यादातर ये पेड़ पर ही रहते हैं। लेकिन इस वक्त ये इस कुत्ते की पीठ पर क्या कर रहे हैं? दोस्तों, एक्चुअली ये अपने पेरेंट्स से अलग हो चुके हैं और इस डॉगी ने इन्हें अडॉप्ट कर लिया है। तब से ये सभी डॉगी के साथ ही रहते हैं। इस डॉगी को तो देखिए कैसे शान से इन्हें अपने पीठ पर लेकर घूम रहा है। दरअसल इन्हें पीठ पर लेकर ही डॉगी सारा काम करता है। भाई इतना लाड प्यार इन्हें और कहाँ मिलेगा भला। Cow adopts a leopard cub. इस वीडियो को देखकर आपको इस बात पर और भी यकीन हो जाएगा। देखिए इस वीडियो में इस काउ के आसपास एक लेपर्ड चक्कर काट रहा है। जी हाँ, ये लेपर्ड ही है, लेकिन ये काउ पर हमला करने नहीं आया है, बल्कि ये एक बेबी लेपर्ड है जिसकी माँ एक शिकार में मारी जा चुकी है। अभी तक इस लेपर्ड कब ने शिकार का दाव पेच भी नहीं सीखा है, जिसकी वजह से जंगल में इसके लिए सरवाइव करना बहुत बड़ा चैलेंज है और इसलिए इसे किसी के सहारे की जरूरत है। ऐसे समय में इस काउ ने इसे शरण दी है। है ना हैरान करने वाली तस्वीर? लेकिन सच यही है, इस लेपर्ड कब को इस काउ ने अडॉप्ट कर लिया है। अब इसकी जान की सुरक्षा की जिम्मेदारी काउ ने अपने हाथों में ले ली है। दोस्तों, जंगल से आने वाली ये तस्वीर ये साबित करती है कि जंगल में सिर्फ क्रूरता ही नहीं बल्कि ममता भी देखने को मिलती है। Monkey carrying a puppy. दोस्तों इस क्लिप में देखिए, इस मंकी के हाथों में एक पपी है जिसे मंकी ने अडॉप्ट किया है। अब मंकी ने ऐसा क्यों किया है ये तो हमें नहीं पता, लेकिन इस पपी को एक माँ का प्यार मिल गया, ये काफी है। जरा देखिए तो कैसे अपनी बच्चे की तरह पपी का ख्याल रखा जा रहा है। ऐसा नहीं है कि ये मंकी सिर्फ इस पपी पर ही अपना प्यार लुटा रही है, बल्कि इस मंकी का अपना भी एक बच्चा है। अब इस बेबी मंकी के लिए एक दोस्त भी तो मिल चुका है जिसके साथ वो आराम से खेल सकता है। Cat adopts a dog. हालांकि जानवर इंसानों की तरह बोल नहीं पाते, लेकिन इंसानों की तरह ही जानवरों में भी दोस्ती और भाईचारा देखने को मिलता है। अगर मैं कहूं कि एक छोटी सी कैट ने किसी बड़े से डॉग को अडॉप्ट किया है, तो क्या आप मेरा भरोसा करेंगे? शायद नहीं, लेकिन जब मैं आपको इसकी कहानी सुनाऊंगा तो आप जरूर सोच में पड़ जाएंगे। दरअसल जूडी नाम की इस महिला के पास एक डॉग है जो कि देख नहीं पाता, लेकिन हाल ही में जूडी के घर एक कैट आई है और धीरे धीरे ये एक दूसरे के अच्छे दोस्त बन गए हैं। अब कैट ने इस असहाय डॉग को अडॉप्ट कर लिया है। अब कैट इस डॉग का ना केवल ध्यान रखती है बल्कि दिन भर उसके साथ खेलती है। इतना ही नहीं, कहीं आने जाने में उसकी मदद भी करती है। ये अडॉप्शन भी कितना प्यारा है ना। Number 4, lion and oryx. दोस्तों केन्या के जंगल का ये वीडियो देखकर आपकी आंखें चौंक जाएगी। जी हाँ, क्योंकि इस शिकारी लायन ने ये सोचने पर मजबूर कर दिया है, आखिर ये छोटा सा प्राणी इस लायन के साथ क्या कर रहा है। दरअसल ये जानवर चार पैरों वाला लार्ज एंटीलोप स्पीशीज है जो देखने में गोट के जैसा लगता है, लेकिन इसका नाम ओरिक्स है। इस वक्त ये अपने झुंड से बिछड़ चुका है और एक लायन के साथ है। जंगल में किसी दूसरे जानवर का एक लायन के साथ होना कितना खतरनाक माना जाता है ये तो सबको पता है, लेकिन इस वक्त ये ओरिक्स लायन का शिकार नहीं है, बल्कि इस वक्त ये लायन की सुरक्षा के घेरे में है जिसे लायन ने अडॉप्ट किया है। Lion and puppy.
दोस्तों, जंगल में एक तरफा राज करने वाला ये lion आज कैद में है। दरअसल इसे इलाज के लिए लाया गया है। lion जंगल का राजा होता है, लेकिन वो राजा ही क्या जिसने दया नहीं दिखाई। इस वीडियो में देखिए कैसे ये lion माइलो नाम के इस पपी के साथ बच्चों की तरह खेल रहा है। बहुत कम ही देखने को मिलता है। अब इन दोनों के बीच का रिश्ता भी काफी गहरा हो चुका है। माइलो को इस बात की कोई फिक्र नहीं है कि वो इस वक्त जंगल के राजा और एक बड़े शिकारी के साथ है, बल्कि वो तो अपने दोस्त के साथ मस्त है। Geese and pig. दोस्तों, गीस काफी शांत स्वभाव के होते हैं, बस इन्हें कोई गुस्सा ना दिलाए, क्योंकि गुस्से में अक्सर ये किसी को भी खदेड़ने में पीछे नहीं रहते। अब जरा ये वीडियो देखिए कैसे झुंड बनाकर अपने दाने पानी के लिए आगे बढ़ रहा है। कितना प्यारा लग रहा है। लेकिन हम आपको इसके बारे में एक और रोचक जानकारी देते हैं। ये शांत स्वभाव के साथ ही काफी हेल्पफुल भी होते हैं। यकीन नहीं आता तो देखिए, अपने झुंड से निकाले गए इस पिग को इन्होंने अपनी टीम में शामिल कर लिया है। बताइए, आज के दौर में ऐसा कौन करता है भला। अब दिन भर ये पिग इन्हीं के साथ खाता है, पीता है और मजे से खेलता भी है। गीस इस पिग का पूरा ख्याल रखते हैं और पिग भी इनके साथ घुल मिल गया है। भाई, जानवरों की दुनिया भी अजीब होती है। Hippo and turtle. दोस्तों, हिप्पो एक बड़ा ही बलशाली जानवर है, लेकिन नेचर से बड़ा कोई नहीं होता है। दरअसल दोस्तों, केन्या के समुद्री इलाकों में आई सुनामी की वजह से ये हिप्पो अपने परिवार से बिछड़ गया। हालांकि किसी तरह से इसने हिप्पो के दूसरे झुंड में शामिल होने की कोशिश की, लेकिन उसे उस झुंड ने एक्सेप्ट नहीं किया। इसके बाद इसे एक सैंक्चुरी में रखने का फैसला लिया गया, जहां इसकी मुलाकात 130 साल पुराने टर्टल से हो गई और बाद में इनकी दोस्ती हो गई। टर्टल के पास रहकर हिप्पो खुद को सुरक्षित और खुश महसूस करने लगा है। अब दोनों आराम से साथ साथ रह रहे हैं और जीवन का आनंद ले रहे हैं।